करनाल जिले में शेनिवार को करोना की 76 केस पोजिटिव पाए गए हैं इनमें से 22 केस इंटिजिन टेस्ट तथा 24 केस आटी पीएस आर से पाए गए हैं उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने सीविल सर्जन की रिपोर्ट के मताबिक जानकारी देते हुए बताया कि करनाल जिले में अब तक करोना वाइरस संक्रमन से संदिग्द कुल 70,995 व्यक्तियों के सैंपल लिए गए जबकि इन में से 62,986 की रिपोर्ट नेगिटिव आई है तथा 7,058 मामले पोजिटिव हैं जिन में से 102 मरीजों की मृत्यू हो चुकी है 1116 एक्टिव हैं तथा 58,440 मरीज ठीक होकर अपने घर चले गए हैं उपायुक्ति ने बताया कि शनिवार को 156 मरीज ठीक होकर अपने घर गए हैं उपायुक्ति ने जिलावासियों से कहा कि वह जरूरी कारिये के लिए ही बाहर निकले, मास्क का परियोग करे, सोशल डिस्टैंसिंग का ध्यान रखे और अपने आपको निरंतर सेनिटाइजि इस मोके पर जिलावपायुक्ति ने करणाल की जनता से अपील करते हुए कहा कि जीले में कोविड-19 की जाज का कारिये किया जा रहा है, जिससे घबराने की जरूरत नहीं है, सीविल तथा कलपना चावला मेडिकल कॉलेज की टीम दुकानों पर जाकर कोविड-19 के टेस्ट कर रही है, उन्होंने लोगों से आवान किया कि टेस्ट करवाने में अपना सहयोग दे, इस अवसर पर जीला उपायुक्ति ने कहा कि जो लोग करोना पोजिटिव पाए गए थी और वह ठीक हो गए हैं, वह जादा से जादा संख्या में पहुचकर प्लाज्मा डोनेट करे जिस से किसी जरूरत मंद व्यक्ति की जान बचाए जा सके, इस अवसर पर उन्होंने कहा कि प्लाज्मा डोनेट करने से व्यक्ति के शरीर में किसी भी प्रकार की कोई भी कमी नहीं आती हैं, बताते चले कि करनाल में प्लाज्मा डोनेट करने के लिए कलपना चावला मेडि किरिद किया हुआ है उपयुक्त ने कहा कि कर नाल जिलने में म्रेजों के ठीक होने का आकड़ा ऐक्यासी परतिशत है ज्यादातर लोग ठीक होकर ही जा रही है उन्होंने लोगों से आहवान किया कि प्लाजमा दोनेट कर जरूत लोगों की सहायता करें करनाल से समाचार एक्सप्रेस की रिपोर्ट आप सब को मेरा नमस्कार कोरोना से संबंदित कुछ इंपोर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आप से शेर करना चाहूंगा एक तो महत्वपूर्ण बात यह है कि जैसा आप सब इभी तरीके से हमें निश्चिन्त होने की आवशक्ता नहीं है उतनी ही प्रिकोश्चन्स लेने की आवशक्ता है क्योंकि यह हमारी बड़ी फैटल साबित हो सकती है कल रात तक कि अगर मैं बात करूं तो हमारे जिले में लगबग 6900 केसे के करीब आ चुके हैं और उनमें से 80 प्रतिशत से जदा लोग ठीक होकर के अपने घर भी जा चुके हैं तो यानि हमारी रिकवरी रेट जो है लगबग 80-80 प्रतिशत है और जो हमारी पॉजिटिवटी रेट है वो 8.1 है यानि जो टोटल सेंपल अब तक हमने लिये हैं सतर हजार के करीब तो RT-PCR से सेंपल लि लोगों का टेस्ट किया जाए इसमें मेरा आप सबसे आग्रे रहेगा कि कुछ जगे पे देखने में आया है कि लोग सेंपल कराने से या टेस्ट कराने से परहेज करते हैं मना करते हैं तो मेरा आप सबसे आग्रे रहेगा कि अगर किसी भी इंडिविजुल में सिंटम्स है लक्षन है कोरोना के तो वो जरूर अपना टेस्ट करवाए टेस्टिंग के लिए हमने कलपना चावला मेडिकल कोलेज को अधिकरत किया है उसके अलावा भी सेक्टर 16 में जो डिस्पेंसरी अर्बन डिस्पेंसरी है वहां पे भी टेस्ट हो रहे हैं करनाल जिले की साथ जो सी प्रिशानी या बाधा नहीं आएगी साथ ही में हमने एक और प्रिशाशने दो तीन व्योस्थाइं की है कोरोना केसे बढ़ने की वज़े से वह आपके ध्यान में लाना चाहूंगा एक तो जितनी भी बैड्स की अवलेबिलिटी जिला प्रिशाशन के पास है कई बार सूचना हमें मिलती रहे कि कितने बैड अवलेबल हैं और लोगों को भी पता चलता रहे कि खाली बैड कितने हैं वेंटिलेटर कितने खाली हैं यह सारी हमने इसके लिए एक ओनलाइन पोर्टल तयार किया है और यह पूरी जानकारी है यह आपको जिला प्रिशाशन की साथ ही एक जो और समश्या लोगों के सामने हमारे सामने जो आई की लोगों फेस कर रहे हैं वो है कि कोरोना की रिपोर्ट के बारे में क्योंकि काफी सारी चीजों के लिए चाहे वो ट्रेवल्स के लिए हो चाहे वो इस्कूल में जाने के लिए हो कोरोना की रिपोर्ट मेंडेटरी कर दी गई है सरकार के द्वारा तो अगर कोई भी इंडिविजल जो भी सैंपल दे और उस इंडिविजुल को उस नागरिक को मैसेज के जरीए सुचित किया जाएगा कि आपकी जो आपने कोरोना का टेस्ट करवाय था उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव है या नेगटिव है और इवन जो उसकी एक कोपी है पीडिया फाइल में वो भी उस मैसेज के जरीए उसक करने की आउशक्ता नहीं है प्रिशाशन ने पूरे मुस्ताइद इंजाम किये हुए है कोरोना की महमारी से लड़ने के लिए मेरा आप से एक बार और आग्रह है कि ज्यादा ज्यादा संख्या में सैंपलिंग करवाएं टेस्ट करवाएं थोड़े से भी सिंप्टम्स में आपको लगता है कि आप किसी भी ऐसे विक्ति के संपर्क में रहे हैं जिसको कोरोना के लक्षन है अत्वा करोना पॉजिटिव पाया गया है तो भी अपना सैंपल जरूर कोवाएं जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि कल्पना चावला मेडिगल कोलेज में प्रिशाशन प्लाजमा बैंक स्थापित किया हुआ है और वो सभी लोग जो करोना की महमारी से ठीक हो चुके हैं वो सब अपना ब्लड इसमें डोनेट कर सकते हैं साथियों हमारे जिले में टॉटल जो करोना के 6982 मामले कल तक आये हैं उनमें 5684 लोग ठीक होके जा चुके हैं यानि लग उसके डोनेशन के लिए बहुत कम लोग अभी सामने आए हैं तो मैं आप सबसे अपील करूंगा कि जो लोग कोरोना से स्वस्त हो चुके हैं ठीक हो चुके हैं और उनके अगर शरीर में कोई और को मॉर्बिटीज नहीं है कोई और विमारी नहीं है तो वो सामने आएं और क कोलेज आकर के प्लाजमा बैंक में अपना डोनेट करें क्योंकि आपका डोनेट किया हुआ प्लाजमा आगे काफी लोगों की जान बचा सकता है इसलिए मैं आप सबसे अपील करना चाहूंगा साथ ही मैं ये भी बताना चाहूंगा कि ये पूर्ण तया सेफ है सुरक्षित है मेडिकल स्टुडीज में और सारे एक्सपर्ट्स ने ये राय दी है कि जो भी कोई कोरोना का पेशेंट है वो अगर ठीक हो गया है और अगर उसमें अंटी बोडिस डेवलप हो गई है तो वो स्वस्त रहते विए बिलकुल सुरक्षित तरीके से अपना प्लाजमा डोनेट कर सकता है इसमें किसी भी तरीकी कोंप्लिकेशन की आने की संभावना बिलकुल नहीं है प्रिशाशन भी उन सभी लोगों को आमंतरीत करेगा जो रिकवर कर चुके हैं कोरोना से प्लाजमा डोनर्स को प्रिशाशन प्रोटसाहीत करेगा हम उनको सर्टिफिकेट्स वगरा दे करके भी सम्मानित करेंगे इसलिए मेरा आप सबसे आगरे है कि जो जो लोग करोना की महमारी से ठीक हो करके अपने घर जा चुके हैं जो करोना योद्धा हैं वो आगे हैं और कल्पना चावला मेडिकल कोलेज में जो प्लाजमा बैंक बनाया हुआ है वहां आकर के अपना के आजमा से लोगों की जिन्दगी बचाई जा सके आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद चाहिए ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइज शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद जेबीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्र प्रफेक्ट वेन्यवाद वेडिंग लाँचिंग अन्पाइज राज गराना एंड जोती गादन अजेबीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब